नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. मेरे पीछे दिल्ली पुलिस की वर्दी में जिस दरिंदे को देख रहे हैं, उसे एक पल भी, एक सेकंड के लिए भी पुलिस फोर्स में रहने का हक नहीं है। यह आदमी जो दिल्ली पुलिस का कारिंदा है, यह दरअसल इंसानियत पर कलंक है। यह दरअसल भारत की संवैधानिक व्यवस्था पर कलंक है। यह दिल्ली पुलिस का वो कलंक है जो भारत की पूरी लोकतांत्रिक चेतना पर कलंक है। कलंक है ये भारत की उस व्यवस्था पर जिसे हम धर्मनिरपेक्षता कहते हैं। ये गुंडा जिसे आप देख रहे हैं, और इसे फुल फ्रेम हम इसलिए नहीं दिखा सकते कि कुछ नियम और कायदे जुड़े हुए हैं, लेकिन आप समझ सकते हैं और यह वीडियो आप तक पहुंच चुका होगा। यह दिल्ली पुलिस का एक कारिंदा है, एक कांस्टेबल है, और यह दिल्ली में नमाज पढ़ते हुए लोगों को जिस ढिठाई के साथ, जिस गुंडागर्दी के साथ लात मार रहा था, उनके साथ बदसलूकी कर रहा था, ये अपने आप में एक ऐसी चीज है जिस पर भारत का हर नागरिक शर्मिंदा है और शर्मिंदा होना चाहिए, क्योंकि ये ऐसे लोग हैं जो नासूर हैं भारतीय समाज के नाम पर, भारत की व्यवस्था के नाम पर, इंसानियत के नाम पर। इन नासूरों को दिल्ली पुलिस के फोर्स में या देश के किसी भी पुलिस फोर्स में एक पल के लिए भी रहने का हक नहीं है। सस्पेंशन इसका इलाज नहीं है, इसकी मानसिक स्थिति नहीं है कि इसको पुलिस फोर्स में रखा जा सके। इसको तत्काल सस्पेंड डिस्चार्ज किया जाना चाहिए। एक इंसान के तौर पर, भारत के एक नागरिक के तौर पर, जो इस आदमी की मानसिकता है, इस गुंडे की जो मानसिकता है, इस दरिंदे की जो मानसिकता है और वर्दी जिसको ताकत देती है, वो भारत के समाज के लिए, भारत की व्यवस्था के लिए बर्दाश्त के लायक नहीं है। क्या किया था लोगों ने? नमाज पढ़ रहे थे, शुक्रवार का दिन था, जुमे की नमाज हो रही थी, हर हफ्ते हो रही थी। पुलिस चाहती, मान लीजिए कि उसे कोई ऐतराज था भी, तो आराम से लोगों को हटने के लिए कह सकती थी, या नमाज से पहले कह सकती थी कि आज आपको यहां नमाज नहीं पढ़नी है। यह दिल्ली के तीस हजारी अदालत के पास का वीडियो है। उस इलाके का नाम है इंदरपुरी, पीछे बोर्ड दिखाई दे रहा है। और वहां सड़क के किनारे बिल्कुल ट्रैफिक बाधित नहीं हो रहा था, लोग बिल्कुल किनारे आराम से शांतिपूर्ण तरीके से नमाज पढ़ रहे थे।
और ये वो दिन था जिस दिन शिवरात्रि भी थी। मैं जब अपने ऑफिस पहुंचा तो भारी जाम था पूरे रास्ते में, लोग सड़कों पर उमड़े पड़े थे। लेकिन ये एक साधारण चीज है, एक त्योहार के दिन ऐसी व्यवस्थाएं बनती हैं। मैंने एक भी पुलिस वाले को पूरे रास्ते में कभी नहीं देखा, कहीं नहीं देखा तैनात, और किसी के साथ बदतमीजी करने की बात तो छोड़ दीजिए। शिवरात्रि के दिन जब लाखों लाख लोग सड़कों पर हैं, मंदिरों के बाहर हैं, जैम लगा हुआ है, लोग समय पर दफ्तर नहीं पहुंच पा रहे, एयरपोर्ट नहीं पहुंच पाए, बच्चों के स्कूल में देरी हुई, तब किसी को दिक्कत नहीं होती, किसी पुलिस वाले का खून नहीं खौलता। लेकिन जब वो एक खास कौम के लोगों को देखते हैं तो उनके भीतर का जो गुंडा है, उनके भीतर का जो दरिंदा है, उनके भीतर का जो वहशी है, वो पूरे नंगेपन के साथ बाहर आ जाता है। यही हुआ तीस हजारी कोर्ट के पास इंदरपुरी इलाके में नमाज पढ़ रहे, जुमे की नमाज पढ़ रहे लोगों के साथ। ऐसे पुलिस वालों को ऐसी हिम्मत कहां से मिलती है? इस पर बात करना जरूरी है। कहां से आती है ताकत, कहां से आता है हौसला, कहां से आती है ऐसी सोच ऐसे गुंडों के पास कि वो किसी के साथ भी ऐसी दरिंदगी कर सके। यह केवल, यह केवल अनुशासन तोड़ने का मामला नहीं है, यह एक पूरे समाज को, एक पूरे सिस्टम को अपने वहशीपन का शिकार बना लेने का मामला है और इस पर बात होनी चाहिए। हमें पता है कि जिस तरीके से यह वीडियो वायरल हुआ है और जिस तरीके से दिल्ली पुलिस इसकी लीपा पोती में लग गई है, उसके बाद इसे सस्पेंड कर दिया जाएगा। लेकिन यह आदमी नासूर है, यह कलंक है, केवल पुलिस फोर्स के लिए नहीं, भारत के समाज के लिए। इस आदमी को खुला छोड़ना, पुलिस फोर्स में छोड़ दीजिए, खुला छोड़ना भी भारत के पूरे समाज के लिए खतरनाक है, भारत की पूरी व्यवस्था के लिए खतरनाक है। ऐसे लोग किसी को भी गोली मार सकते हैं। अगर इस आदमी के जेब में अगर बंदूक होती, अगर पिस्तौल होती, कोई धारदार हथियार होता, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जिसकी मानसिकता इतनी जाहिल, इतनी खूंखार, इतनी दरिंदगी से भरी हो, वो क्या कर सकता था। और ऐसा नहीं है कि मैं अंदाजे पर यह बात कर रहा हूं, ऐसा हुआ है, इसी देश में हुआ है, जब नाम पूछकर, दाढ़ी और टोपी देखकर चलती हुई ट्रेन में लोगों को इसी तरीके के पुलिस फोर्स के दरिंदे ने निशाना बनाया। आपको याद होगा 31 जुलाई 2023 जयपुर मुंबई सुपरफास्ट ट्रेन थी। पालघर के पास चेतन सिंह नाम के आरपीएफ के कांस्टेबल ने सबसे पहले अपने बॉस सब इंस्पेक्टर आदिवासी टीकाराम मीणा को गोली मारी और उसके बाद उसने नाम पूछ पूछ कर, दाढ़ी और टोपी देख देख कर सीधे गोली मारी। उनके नाम थे अब्दुल कादिर, असगर अब्बास और सैयद सैफुल्लाह। और उसने कहा कि इस देश में यही व्यवस्था चलनी चाहिए, तुम लोगों को नहीं हक है इस देश में रहने का। और ये, ये भी कोई पहली बार नहीं हुआ था। जिस तरीके का समाज हम बना रहे हैं उसमें तो ये होना ही था और ये आने वाले दिनों में भी होगा। नूह की हिंसा के बाद जिस तरीके से लाउड स्पीकर लगाकर ऐलान किया गया कि आपको घर छोड़ना पड़ेगा, यहां से भागना पड़ेगा और किसी पर कोई कार्रवाई नहीं होती, उल्टा बुलडोजर चलाए जाते हैं अल्पसंख्यकों के घर पर और पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट को इस पर रोक लगानी पड़ती है। शर्म आती है एक ऐसी व्यवस्था पर जो बनाई जा रही है राजनीतिक तौर पर। एक पूरे समाज को जिस तरीके से जहरीला और खूंखार बनाया जा रहा है, वो एक दिन अराजकता पैदा करेगा। इस राजनीति के सिपाहियों को और सरपरस्तों को जो मजा आ रहा है इस तरीके की दरिंदगी में, एक दिन ये आंच उनको भी खाक करेगी, ये बात वो भी याद रखें। ये किसी एक आदमी की बात नहीं है, ये किसी अब्दुल कादिर और केवल सैफुल्लाह की बात नहीं है, ये केवल पहलू खान की भी बात नहीं है, ये बात पूरे समाज की है, ये बात पूरे देश की है, ये बात हमारे और आपके बच्चों की है, ये बात हमारी और आपकी बेटियों की है। जिस तरीके का समाज हम बना रहे हैं उसके बाद बचता क्या है? कौन सुरक्षित रहेगा इस आग में? हल्द्वानी की घटना सुनी होगी आपने। अचानक से रेलवे सामने आता है और कहता है कि पूरी बस्ती खाली करनी होगी, उत्तराखंड हाईकोर्ट का हम के फैसले का हमको सम्मान करना है। एक हफ्ते के भीतर हजारों हजार लोगों को बेघर कर देंगे आप, और आप इसको न्याय कहते हैं, आप इसको इंसाफ साबित करना चाहते हैं, आप इसको संस्कृति, सभ्यता और विकास साबित करना चाहते हैं। ये एक ऐसी अंधी सुरंग है जिसके पार कोई रोशनी नहीं है। यह बात हमको और आपको याद रखनी चाहिए। उत्तरकाशी के पुरोला में क्या हुआ? एक छोटी सी घटना के बाद अफवाह फैली और उसके बाद वहां के मुस्लिम दुकानदारों के दुकानों पर पोस्टर लगा दिए गए कि आपको अपनी दुकानें बेचकर भागना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा, हम आपको यहां काम नहीं करने देंगे। ऐसी कोई एक घटना नहीं है, दर्जनों घटनाएं हैं। अगर हम जिक्र करने लगे तो शायद पूरा दिन गुजर जाएगा। लेकिन सवाल है कि इनको इतनी हिम्मत कहां से मिलती है? ऐसे गुंडों को, ऐसे दरिंदों को, ऐसे वहशी लोगों को यह हिम्मत कहां से मिलती है कि वो खुलेआम देश की राजधानी में नमाज पढ़ते हुए लोगों को लात मार सकें? यह शर्मिंदगी की जो कालिख है, इसकी जिम्मेदारी किन लोगों की है, इस पर बात होनी चाहिए। आपको याद होगा कि दिल्ली में विधानसभा के चुनाव हो रहे थे और इस देश का एक मंत्री नरेंद्र मोदी सरकार का एक मंत्री नारे लगाता है, देश के गद्दारों को जूते मारो सालों को, और इसके बाद उस मंत्री की तरक्की कर दी जाती है, कैबिनेट मंत्री बना दिया जाता है, सूचना और प्रसारण मंत्रालय दे दिया जाता है, जो जिम्मेदार है भाषा तय करने के लिए, जो जिम्मेदार है टेलीविजन चैनलों पर चलने वाले कार्यक्रमों पर नजर रखने के लिए और हमारी तरह के लोगों की जुबान बंद करने के लिए। उसी पार्टी के एक सांसद ने क्या कहा कि अगर नरेंद्र मोदी को वोट नहीं करोगे, अगर भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं करोगे तो तुम्हारी बहन बेटियां सुरक्षित नहीं रहेंगी। इसी दिल्ली में यह सब हुआ, कोई कार्रवाई नहीं हुई, आज तक एफआईआर तक दर्ज नहीं हुई है। हाई कोर्ट से लेकर लोअर कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक मुकदमा लड़ना पड़ रहा है कि ऐसे लोगों के खिलाफ एफआईआर तो दर्ज करो, लेकिन एफआईआर दर्ज नहीं हो रही है। और इसको आप न्याय कहते हैं, इसको आप व्यवस्था कहते हैं, और किसी की बात क्या करें, इस देश के प्रधानमंत्री ने खुले तौर पर कहा कपड़े से पहचान लेते हैं, तो कपड़ों से पहचान लेने की जो राजनीतिक व्यवस्था बनाई गई उसको, उसका अंजाम यही होना था। किन लोगों से शह मिलती है ऐसे लोगों को, इस पर सोचना तो पड़ेगा। अर्बन नक्सल कहा था, जीएन साई बाबा को छोड़ा, बॉम्बे हाई कोर्ट की नागपुर पीठ ने बरी किया, लेकिन उस आदमी की जिंदगी आपने नर्क बना दी। अभी भी कम से कम दर्जन भर मानवाधिकार कार्यकर्ता अलग-अलग जेलों में बंद हैं। तो ये जो दिल्ली में नमाजियों को लात मारी गई है, जिस तरीके की बेहूदगी हुई है, जिस तरीके की दरिंदगी हुई है, एक समाज के तौर पर हमको इसका विरोध करना चाहिए, आपको इसका विरोध करना चाहिए, हम सबको सामूहिक तौर पर इसका विरोध करना चाहिए और खुलकर कहना चाहिए कि हम एक ऐसे समाज के खिलाफ हैं जो धार्मिक वैमनस्यता पर खड़ा है। हम एक ऐसी व्यवस्था के खिलाफ हैं जो एक दूसरे से दुश्मनी पर खड़ा है। हम एक ऐसे समाज के खिलाफ हैं जो वकालत करता है धार्मिक तौर पर हिंसा फैलाने की। ऐसे तमाम नेताओं को जरा नजरें उठाकर देखिए, ऐसे तमाम लोगों को जरा ठीक से समझिए और तौलिए कि ये लोग हमारे लोकतंत्र को कहां ले जा रहे हैं, कहां ले जा रहे हैं हमारे और आपके भीतर, हमारे दिलों में पलने वाले प्यार को। ये स्वीकार नहीं किया जा सकता कि इस देश के 25 करोड़ की आबादी के खिलाफ इस देश का बहुसंख्यक खड़ा हो गया, ये माना नहीं जा सकता। तो कौन लोग हैं जो हमारे दिमागों में ये भर देना चाहते हैं और जहां से ताकत मिलती है कांस्टेबल चेतन जैसे लोगों को, दिल्ली पुलिस के गुंडे जैसे लोगों को, या उन लोगों को जो लोग नारे लगाते हैं देश के गद्दारों को। आप जहां भी हैं आप जो भी काम करते हैं वहीं से विरोध करिए, अपने आसपास के लोगों को बताइए कि इस मुल्क को खूबसूरत बनाने के लिए, इस मुल्क में प्यार को बचाने के लिए, इस मुल्क में एक दूसरे से मोहब्बत को बचाने के लिए जरूरी है कि हम ऐसी हर घटना का विरोध करें। इस वीडियो में इतना ही। Article19India को सब्सक्राइब कीजिए।